अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Al-Aziz Institute. आज का जो हमारा ये सेशन स्टार्ट होने जा रहा है ये basically assistant food safety officer का जो इंटरव्यू है, जो हमारे स्टूडेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह दस से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे इंस्टीट्यूशन के और बाकी जो भी स्टूडेंट्स जिन्होंने क्वालिफाई किया है वो इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, उनके लिए ये सेशन जो है ना वो अरेंज किया जा रहा है। ठीक है, इसमें हम देखेंगे कि हम किस तरह अपने इस सेशन को लेके चलेंगे और ऑनलाइन कैसे पॉसिबल है, घर बैठे कैसे आपकी ट्रेनिंग हो सकती है और कैसे हमारे जो ऑलरेडी स्टूडेंट्स हैं जो सर्व कर रहे हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में, उन्होंने कैसे इस फैसिलिटी से फायदा हासिल किया। तो लेट्स बिगिन। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि इस सेशन में कुछ गेस्ट इनवाइटेड हैं, कुछ स्पेशल स्पीकर्स इनवाइटेड हैं और कुछ गेस्ट इनवाइटेड हैं। अ, सबसे पहले जो है ना वो इसमें हमारे इनवाइटेड हैं अ, जो जिन्होंने सेशन भी पढ़ाया था, हमारे जो इंस्टीट्यूशन के इंस्ट्रक्टर हैं, टीचर हैं, assistant food safety officer हाफिज मोहम्मद कामरान साहब, जो कि आपको क्या बताएंगे, मतलब उनके लेक्चर का क्या मकसद होगा। उनका लेक्चर एक स्पेशल अरेंज किया गया है, उसमें आपको वो फूड जो अथॉरिटी है उसके बारे में ईच एंड एवरीथिंग जो है ना वो बताएंगे कि ये किस तरह काम करती है। ठीक है, ताकि जब आप क्वेश्चन का आंसर देने लगें तो आपको पता हो कि ये काम कैसे करती है। ऐसा ना हो कि आप वहां पर जाएं और आपको पता ही ना हो कि ये काम कैसे करती है और वहां पर चैलेंजेस क्या होते हैं, इश्यूज क्या फेस करते हैं, मतलब और उसके बाद इसके कौन कौन से एक्ट्स होते हैं, कौन कौन सी चीजें आपने पढ़ के जानी है, वो कौन सी चीजें आपसे पूछ सकते हैं, नॉर्मली कौन से एक्ट्स और कौन से सेक्शंस ऑफ that acts जो है ना वो पॉसिबली जो है ना वो वहां पर मोस्ट रेलेवेंट हैं, सर ये आइडेंटिफाई करेंगे और सर आपको बताएंगे। और उसके अलावा जो और चीज सर आपको बताएंगे वो बताएंगे रिसेंट डेवलपमेंट्स। रिसेंट डेवलपमेंट्स का मतलब ये है कि सर आपको ये बताएंगे कि इस डिपार्टमेंट में आजकल क्या चल रहा है, कुछ चेंजेस चल रही होती हैं, कुछ रिफॉर्म्स चल रही होती हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। क्योंकि जब तक कहते हैं कि अगर आपने फ्यूचर को प्रेडिक्ट करना है ना तो आप पास्ट को देखें। ठीक है, ये इंटरनेशनल रिलेशंस में कहा जाता है, हिस्ट्री में कहा जाता है कि अगर आपने फ्यूचर को प्रेडिक्ट करना है तो आप पास्ट को देखें। तो हम बेसिकली हमारी स्ट्रेटेजी क्या होती है, हम क्वेश्चंस को कोशिश करते हैं कि इंटरव्यूअर के प्रेडिक्ट किया जाए कि वो हमसे क्या क्या पूछ सकते हैं। ऐसा हरगिज पॉसिबल नहीं है कि आपको ये कोई सेशन ऐसा नहीं है कि इसमें आप कहें कि सर ये वाला क्वेश्चन आप तैयार करवा दें तो फिर ये इंटरव्यू में आना चाहिए, कुछ ऐसा नहीं है। आगे आपको बताते हैं कि ये किस चीज के बारे में है। तो सर आपको जो है ना इन दो चीजों के बारे में इन डेप्थ जो है ना वो आपको बताएंगे और आपने इन चीजों को कैसे हैंडल करना है और कैसे इनको पढ़ना है, सर उसके ऊपर आपको लेक्चर डिलीवर करेंगे और विद नोट्स, नोट्स भी पॉसिबली जो है ना वो कोशिश करेंगे कि आपको प्रोवाइड करें अगर ऐसे कुछ नोट्स हुए तो।
उसके बाद इसमें हमने इनवाइट किए हैं दो दो गेस्ट स्पीकर्स हैं जो कि अलुमना है, हमारी अपने अलुमनस अलुमनी है हमारे अपने इंस्टीट्यूशन के ही मिस अनम म्यूनसिपल ऑफिसर हैं ये और रिसेंटली अपॉइंटेड हैं और उसके अलावा मिस तहरीम जो कि सब इंस्पेक्टर हैं और रिसेंटली अपॉइंटेड हैं। इन्होंने भी ऐसे ही मतलब जैसे आज आप बैठे हुए हैं इंटरव्यू की तैयारी के लिए, ये भी जो है ना वो इसी तरह स्ट्रगल कर रहे थे और अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है ना वो अल्लाह ताला ने इनको जो है ना वो नवाजा है। अच्छा, उसके बाद अब हम आते हैं अपने मेन पॉइंट के ऊपर, मतलब हमारा ओवरऑल जो है ना वो एक इंटरव्यू का जो कह सकते हैं कि आप हमारा इंटरव्यू का कंटेंट क्या होगा, मतलब हम किस चीज के ऊपर फोकस करेंगे, हमारे हमारे तैयार करने वाले जो क्वेश्चंस होंगे वो कैसे होंगे, ठीक है, हमने कौन सी चीजें पढ़नी है, हमसे कौन सी चीजें नहीं पढ़नी, और हमने किस चीज को रिटर्न लिख के प्रैक्टिस करनी है और किस चीज को नहीं करनी, ठीक है। और बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनके लिए अभी आप प्रिपेयर नहीं हैं और वही क्वेश्चंस आपको प्रिपेयर करवाए जाएंगे थ्रू रिटन प्रैक्टिस, मतलब आपको असाइनमेंट दी जाएगी। और ये बात यहाँ पर आपको क्लियर कर दी जाए, यहाँ हमारी तरफ से क्लियर कर दी जा रही है कि अगर आप वो असाइनमेंट्स नहीं करेंगे, टाइमली सेंड नहीं करेंगे, इस सेशन का आपको कोई फायदा नहीं होगा। अगर आपको ये लगता है कि इस सेशन में आपको प्रॉपर को क्लासेस का सिलसिला है, मतलब कि आपको कुछ टीचर ही बोलता रहेगा, भाई हमारे बोलने का टाइम जो है ना वो खत्म हो चुका है, कामरान साहब के बोलने का टाइम खत्म हो चुका है, जितना उन्होंने बोला आपने याद किया, अल्हम्दुलिल्लाह दस स्टूडेंट्स पास हो गए, उनका काम ये था। अब आपके बोलने का टाइम आया, क्योंकि इंटरव्यू में आपने बोलना है, आपकी पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट होगी, हमने आपको बोलना सिखाना है, हमने बोलना नहीं। अब इसलिए जितना ज्यादा हो सके आप through messages, through voice notes, through Zoom classes, जो भी पॉसिबल वे है उसमें आपने क्या करना है, उसमें आपने आके हमें बताना है कि सर मैं ये तैयार करके आया हूँ, ये मेरा जो है ना वो चेक करें आंसर ठीक है, मैं बोल के आपको दिखाता हूँ। रिटर्न रिटर्न भी प्रैक्टिस करनी है और आपने अपने घर के घर में शीशे के सामने वो जो चीजें यहाँ पर आपको सिखाई जाएंगी, आप अपने एक्सप्रेशंस देखें कि आप कितना रिलैक्स फील कर रहे हैं और कितना अच्छे आपके एक्सप्रेशन हैं। क्या आप जो है ना वो उस क्वेश्चन से, जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है उसका आंसर, उनसे उसके आंसर से आप खुद भी मुतमिन हैं या नहीं है। जब आप खुद मुतमिन नहीं है इसका मतलब है कि वो इंटरव्यूअर मुतमिन नहीं होगा। अच्छा, इसमें हम डिटेल में आते हैं Personal डोमेन। सबसे पहले जो है ना वो हम तैयार करवाते हैं आपके Personal डोमेन। अब ये नहीं कह सकते कि आप ये कभी कभी पूछते हैं और कभी कभी नहीं पूछते, ठीक है, लेकिन इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि अगर फॉर एग्जाम्पल इंटरव्यू थके हुए हैं या बहुत देर हो चुकी है, तीन बजे को बंदा गया है, चार बजे गया है, तो वो हो सकता है कि इंटरव्यू जो है ना उससे ना पूछे, लेकिन जब शुरू शुरू में आप जाते हैं तो आपसे पूछा जाएगा। अब आपको तो नहीं पता ना भाई कि आपने पहले जाना है या एंड पे जाना है, इसलिए आपको तैयार करना है, ठीक है। इसमें क्या क्या हमने तैयार करना है, ये कोई भी इंटरव्यू ऐसा नहीं होता जिसमें ये डोमेन तैयार ना, इवन कि आप पीएमएस के लिए चले जाएं, सीएसएस के लिए चले जाएं, कोई भी दुनिया का इंटरव्यू उठाएं, सबसे पहले आपके बारे में जाना जाता है। तो वो सबसे पहले आपके बारे में जाना जाता है। और इसमें सबसे अहम बात पता क्या है, अब यहाँ पर लिखा हुआ है स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस। एक तो हम हमारी तरफ से जो होगा ना वो ये होगा कि आपको बताया जाए कि स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है और वीकनेस का मतलब क्या होता है, लेकिन लिखनी आपने खुद ही है और लिखने का तरीका भी बताएंगे आपको, ठीक है, इनको समझने के तरीका भी बताएंगे। इस पूरे के पूरे पोर्शन में आज तक आपने अपने आप को नहीं समझा होगा जितना इस सेक्श-, इस सेक्शन में आप समझेंगे अपने आप अपने आप को देखेंगे कि आप में क्या चीज है क्या चीज नहीं। अपनी पूरी हिस्ट्री की, आप अपनी Personal हिस्ट्री जो है ना वो खंगालेंगे और देखेंगे कि यस आप में ये चीज है इसलिए आप यहां तक पहुंचे। और वीकनेस, वीकनेस में हमने क्या बताना है क्या नहीं बताना और कैसे बताना है ये बहुत जरूरी है, ठीक है, ये भी हम देखेंगे कि किस तरह करना है। अब सबसे पहले हमने करना है इंट्रोडक्शन तैयार। इंट्रोडक्शन, अ, एक स्टूडेंट थी हमारी और उनका जो है ना वो इंट्रोडक्शन तकरीबन जो है ना वो पंद्रह दिन लगे थे, मतलब मुसलसल सिर्फ इंट्रोडक्शन तैयार करवाने में। आपका हफ्ता भी लग सकता है और एक दिन भी लग सकता है, डिपेंड करता है कि जो आपको इंस्ट्रक्शन दी जाती है क्या आप उनको फॉलो करते हैं या नहीं करते हैं, ठीक है। आपने पहले तो हमने इंट्रोडक्शन तैयार करना है कि मतलब मेरा नाम क्या है, मैं कहाँ से हूँ, मुझे कौन कौन से वर्ड्स वहां पर लिखने हैं, कौन सी चीजें वहां पर बतानी, मुझे फादर का नेम बताना है नहीं बताना, मुझे जो है ना वो अपना मोहल्ला बताना है नहीं बताना, ठीक है, मुझे अपने दोस्तों के बारे में बताना नहीं बताना, मतलब इस तरह की चीजें। हमें टू दी पॉइंट और रेलेवेंट रहना है। और कौन कौन सी चीजें ऐसी हैं जो हमसे रिलेटेड हैं और हमारी स्ट्रेंथ से रिलेटेड हैं, वो हमने वहां पर बतानी। अब देखें <clears throat> यहां पर जब आप इंट्रोडक्शन बताएंगे ना और इंटरेस्ट बताएंगे और स्ट्रेंथ और वीकनेसेस बताएंगे और डिस्ट्रिक्ट और तहसील बताएंगे, उसके बाद पता क्या होगा, उसके बाद ये होगा, उसके बाद अब फॉर एग्जांपल आपने इंटरेस्ट बता दिया अपना, आपने कहा कि भाई मेरा इंटरेस्ट जो है ना वो, फॉर एग्जांपल एक बंदा कहता है मैं बड़ा साइंसदान बनना चाहता हूँ, मिसाल के तौर पर मैं साइंटिस्ट बनना चाहता हूँ, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, लेकिन आप किस जॉब के लिए जा रहे हैं? आप तो असिस्टेंट Food Safety Officer के लिए जा रहे हैं। वहां पर कोई आप ना आप साइंसदान बनने जा रहे हैं, ना आप वहां पर कोई पीएचडी करने जा रहे हैं, ठीक है। आप इंटरेस्ट क्या बता रहे हैं कि मैंने भी साइंस, मैंने पीएचडी करनी है, मैंने बाहर जाना है, मैंने फलां यूनिवर्सिटी से पीएचडी करनी है, मैं- या मैंने सीएसएस करना है, या मैंने फलां चीज। देखें भाई, आप यहीं पर मतलब आपको पता ही नहीं है कि आप किस इंटरव्यू के लिए आए हुए हैं, किस जगह पे बैठे हैं। और बता, अब आपसे फॉर एग्जांपल कोई बंदा जो है ना वो जॉब लेने जाता है कहीं, अ, किसी फैक्ट्री में काम करने जाता है, मिसाल के तौर पर कोई लेमैन है, फैक्ट्री में काम करने जाता है, कपड़ों की फैक्ट्री है, तो वो कहता है हाँ भाई वै- वैसे तुम क्या पसंद करते हो? तो वो कहता है यार पसंद तो मैं ये करता हूँ कि मैं अफसर होता, ठीक है, अब मैं जो है ना वो घूमना फिरना पसंद करता हूँ। वो ये कहेगा कि यार ये तो घूमना फिरना पसंद करता है, ये यहाँ पर आके काम क्या करेगा। कहने का मकसद ये, जब आपसे इंटरेस्ट, वो ऐसे टाइम वेस्ट करने के लिए आपका इंटरेस्ट नहीं पूछ रहे, वो आपका इंटरेस्ट इसलिए पूछ रहे हैं, वो देखना चाह रहे हैं कि आप सेल्फ अवेयर हैं या नहीं, मतलब आप यहाँ पर हैं भी सही तो आपका इंटरेस्ट भी है इस डिपार्टमेंट में, नहीं डिपार्टमेंट इंटरेस्ट है या नहीं है।
ठीक है, तो ये चीजें हमने अपनी जॉब के अकॉर्डिंग रेलेवेंट बनानी है, मतलब अपने आप को समझना है, अपने आप को तैयार करना है जिस मकसद के लिए हम जा रहे हैं। जैसे कुछ जंग पे जाता है ना, ठीक है, कुछ जिहाद पे जाता है, जंग पे जाता है, तो वो लड़ने के लिए जाता है, ठीक है, तो वो अपने आप को तैयार करता है, उस मकसद के लिए तैयार करता है। और वहां पर अगर मिसाल के तौर पर उन्होंने इस्तेमाल करना हो, कोई आजकल का न्यू वेपन्स इस्तेमाल करने हो, और आप जो है ना वो तलवारें उठा कर चले जाएं वहां पर और तलवारों की प्रैक्टिस करते रहें, तो ये फिर अपने आपके साथ, मतलब आप फ्यूचर को प्रेडिक्ट नहीं कर रहे, आपने लोगों से पूछा नहीं है, जो फौजी वहां पर गए हैं आपने उनसे पूछा नहीं है कि भाई किस तरह वहां पर जो है ना वो हमें जंग लड़नी होती है। तो इसका मतलब ये कि आपको हर चीज पूछ के जानी है, आपको देख के जानी है। ऐसा नहीं कि आपसे वो ऐसे ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। जो भी क्वेश्चन पूछेंगे वो उनका कोई मतलब होगा, कोई मकसद। इवन वो हंस रहे हैं उनका कोई मकसद है, इवन वो मजाक कर रहे हैं उनका कोई मकसद है। आप वहां पर उनके कुछ भी नहीं लगते, ये बात अपने जहन में रखें। उन्होंने, उनकी एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपको सेलेक्ट करके एक डिपार्टमेंट को दें जिस डिपार्टमेंट में आपके जाने की वजह से एक वैल्यू एडिशन हो, एक वैल्यू एडिशन हो। वैल्यू एडिशन का मतलब ये होता है कि आपके जाने से उस डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट में जो आप ड्यूटी करने जा रहे हो वो आप बेहतरीन तरीके से कर सकें, क्योंकि कमीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये। तो वो वन ऑफ द बेस्ट आपसे चूज करेंगे। क्या आप आज से आपने स्टार्ट करना है ये सोचना कि क्या आप, क्या आप ये जॉब कर सकते हैं, क्या आप इतने कैपेबल हैं, क्या आप इतने रेगुलर हैं, क्या आप इतने मेहनती हैं, क्या आप इतने सिचुएशन को हैंडल करने वाले हैं, आप सोशल हैं कि नहीं हैं। ठीक है, ये चीजें हमने देखनी है। और इसी तरह ये आपको कैसे पता चलेगा, अपने स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को देखते हुए। अब देखिए, मैं कहा करता हूं कि हर इंटरव्यू की तैयारी जो है ना वो मुख्तलिफ होती है, हर इंटरव्यू की तैयारी मुख्तलिफ होती है, क्योंकि उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन मुख्तलिफ होती है, उसका वर्किंग इन्वायरमेंट मुख्तलिफ होता है। अब टीचिंग, टीचिंग की जॉब के लिए जाएंगे, एक बंदा अफसर जो है ना वो टीचिंग की जॉब उसके लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। मतलब अफसर माइंड वाला, मतलब जो ऑर्डर देने वाला बंदा ना, उसके लिए बहुत मुश्किल है कि वो टीचिंग की जॉब कर सके। तो सोशल बंदा जो होता है ना वो बड़ा अच्छा, जिनका बच्चों के साथ अच्छा रिलेशन है, मतलब वो सोशल एक बॉन्डिंग क्रिएट कर लेता है, उसके लिए वो अच्छा शोबा है। लेकिन एक ऑफिसर माइंडसेट, मतलब जो ऑर्डर देने वाला है या वो साइन करने वाला है, वो मतलब इस तरह का माइंडसेट है, तो वो नहीं कर सकता। तो ये फील्ड की जॉब है, तो क्या आप फील्ड के बंदे हैं? ठीक है, आप कहें कि मैं बाहर जाना पसंद नहीं करता, मैं लोगों के साथ मिलना पसंद नहीं करता, भाई ये जॉब ही सोशल है, तो फिर आप लोगों से मिलना पसंद क्यों नहीं करते? तो इसलिए आपको देखना है कि आप क्या हैं, और ये हम आपको बताएंगे कि किस तरह आप अपने आप को जज कर सकते हैं और किस तरह वो वो चीजें आप अपनी उभार सकते हैं, अपने अंदर पैदा कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं जो आपको इस जॉब के लिए फिट करार दे। ठीक है, और इसी तरह वीकनेसेस, वीकनेसेस का मतलब भी आपको बताया जाएगा। वीकनेस का मतलब लोग जब कहा जाता है ना कि बच्चे वीकनेस अपनी जो है ना वो पांच वीकनेसेस लेके आओ, तो पता क्या करते हैं, वो कुछ ऐसी Personal चीजें लेके आ जाते हैं जो इंसान की प्राइवेसी होती है। वीकनेस का मतलब हरगिज ये नहीं होता। वीकनेस का मतलब ये होता है, फॉर एग्जाम्पल आ, मैं कहता हूँ कि एक बंदा ऐसा है कि आ, आप में से कोई बैठा हुआ वो कहता है कि मैं कहता हूँ कि यार मिठाई लेके आया कोई बंदा या कोई पिज्जा लेके आया, तो इवन कि वो स्ट्रेंजर है आपके सामने, लेकिन फिर भी आपसे रहा नहीं जाता, आप कहते हैं कि भाईजान थोड़ी सी ले लूं, मतलब आप बहुत ही मजबूर हैं, आप अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर पा रहे, इसके वीकनेस कहते हैं। जैसे बच्चों को देखते हैं ना हम, वालिदैन अपने बच्चों को देखते हैं, उनकी खुशी को देखते ही उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, ये उनकी वीकनेस है। ठीक है, वो अपने बच्चों को बहुत ही प्यार और लाड से रखते हैं, ये उनकी वीकनेस है। अब वीकनेस ये बुरी तो नहीं है ना, मतलब आप नेगेटिविटी हम नहीं लेके आ सकते उसमें, अपनी ऐसी चीजें हमने देखनी है, हमें ऐसी चीजें ऐसी चीजें अपने आप में कुरेदनी है, देखनी है, ढूंढनी है कि कौन सी चीजें ऐसी हैं जो मेरी वीकनेसेस हैं, लेकिन एट द सेम टाइम वो अच्छी आपकी स्ट्रेंथ भी है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ कि मेरी वीकनेस ये है या फलां की वीकनेस ये है कि अ, कोई बंदा जब अ, परेशानी में होना तो वो अगला बंदा कहता है कि नहीं यार इसकी परेशानी को कोई ना कोई हल निकलना चाहिए, मतलब मैं देख नहीं सकता कि यार एक बंदा बुजुर्ग है, बड़ा परेशान है, अगर मैं कर सकता हूँ उसके लिए कुछ। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम कभी जा रहे होते हैं, रास्ते में एक बुढ़िया औरत खड़ी होती है, तो हम कहते हैं कि नहीं ये ये मैं कोई मसला नहीं, अगर मुझे लेट हो रही है तो खैर है, बाइक हम साइड पे करते हैं, कार हम साइड पे करते हैं, हमने पहले उसको छोड़ना है। ये हमारी मोरालिटी भी है, हमारी वैल्यूज भी हैं और ये हमारी वीकनेस भी है। कुछ बंदों की मोरालिटी तो सबको पता है, मतलब पता नहीं है सबको कि हमें बुजुर्गों की हेल्प करनी चाहिए, लेकिन हर बंदा तो नहीं करता, तो वो उसकी वीकनेस है। तो वीकनेस की वजह से हो सकता है वो अपने स्कूल में, कॉलेज में, अपने हॉस्पिटल जाने में या कहीं भी जाने में वो लेट हो जाए, लेकिन उसने एक अच्छा काम किया है। तो वीकनेस की वजह से हो सकता है कि आपको नुकसान हो, लेकिन क्या उसका फायदा इतना है कि उसका एक चांस लिया जाए। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक बंदा आता है, वो आपके पास कंप्लेंट लेके आता है कि सर अ, हम मैं ना इस फलां मोहल्ले में रहता हूँ, तो हमारे मोहल्ले में जो बेकरी है ना वो काम ठीक नहीं कर रही। मतलब उस बंदे की उस बंदे बंदा जो है ना वो क्या एक शिकायत लेके आता है कि उसकी वजह से लोगों के पेट खराब हो रहे हैं या खुदा ना खास्ता लोगों की हेल्थ को इशू है, तो आपके पास आता है। अब देखें वो आपके पास एक शिकायत लेके आया है, एक एक अर्जी लेके आया है, और आप जो है ना वो इररिस्पॉन्सिबली बिहेव करते हैं, या आप जो है ना उसे आपको फर्क ही नहीं पड़ता कि यार लोग जो है ना वो खुदा ना खास्ता कोई बच्चा मर सकता है। तो अगर आप लोगों की हेल्थ के के लिए कॉन्शियस हैं, अगर आप घर में भी ऐसा करते हैं कि लोगों के बारे में कॉन्शियस हैं, आपने फौरन एक्शन लेना है। और वो एक्शन ऐसे नहीं कि आपने इमोशनल एक्शन लेना है, यहाँ पर इमोशनल होने की कोई जरूरत नहीं है। इसलिए आपको कानून पढ़ने होंगे कि कानून के मुताबिक उस एक्शन का आपने रिएक्शन क्या लेना है। मतलब कोई अगर कोई एक्शन कर रहा है कोई गलत है, तो आप डिपार्टमेंट की तरफ से कौन सा ऐसा रिएक्शन होगा जो लीगली करेक्ट होगा और वो लोगों के लिए बेनिफिशियल होगा और वो आइंदा भी बंदा वो काम नहीं करेगा। ये बहुत ही बैलेंस्ड वे में जवाब देना पड़ता है, ये बात आपको जहन में रखनी चाहिए। और ये हमने इन चीजों से निकालनी है। ये जो आपके सामने स्ट्रेंथ है ना, हमने इसी में से निकाल लेना है। ये ये जो इंटरेस्ट है ना, हमने इसी में से निकाल लेना है। एक बार आप कुछ कर रहे होंगे, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि देखें भाई आपने यहां पर ये कहा और देखिए इंटरेस्ट तो आपने ये बताया हुआ है, तो यहां पर जैसे ही कंट्राडिक्शन आएगी आप पकड़े जाएंगे। वहां आपने पकड़े जाना है कि हाँ भाई आप जो है ना या तो किसी से सीखे हैं आप, या तो यूट्यूब चैनल से आप ऐसे ही जो है ना वो वीडियोस देख के आ गए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला क्वेश्चन ये देखें, why do you want to join this job. सब ये कहते हैं आके मैं तो जी मुल्क की खिदमत करने आया हूँ। मतलब कि यहाँ पर जो है ना वो आप मुल्क की खिदमत करने आए, ना आपको तनख्वाह मिलेगी, ना आपको इज्जत मिलेगी, ना आपको कुर्सी मिलेगी, आप नीचे बैठेंगे, ठीक है, आप जो है ना वो इवन कि आपके पास बैठने के लिए कुछ जगह नहीं होगी, फिर भी आप काम करेंगे, आप इतने अच्छे तो नहीं है। हर बंदा जो भी आता है वो इस, आप देखें ऑफिसर जिसके साथ लगा होता है ऑब्वियसली हर बंदा का मैंने ऑफिसर बनना है, मैंने अफसर बनना है, हर बंदा ये कहता है ना। तो यहाँ तो आपका जवाब गलत हो गया कि मैं भी जो मैं मुल्क की मुल्क की खिदमत कौन नहीं कर रहा, कौन नहीं करना चाहता, आप में और एक आपके साथ जो और बंदा बैठा, दोनों मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं और मुल्क की खिदमत करना सबसे पहला हमारा फरीजा है। लेकिन भाई इसके साथ साथ और भी चीजें जुड़ी हुई हैं। उस जॉब से आपको पैसे मिलते हैं, उस जॉब से आपको माशरे में रिस्पेक्ट मिलती है, उस जॉब से आपकी मेंटल ग्रोथ होती है, उस जॉब से आपके सोशल इंटरेक्शंस बढ़ते हैं, उस जॉब से आप लोगों को फायदा देते हैं, उस जॉब से आपके डिपार्टमेंट के की तरक्की होती है। तो देखें मैंने बैठे बैठे आपको छह चीजें गिनवा दी, तो लेकिन अब आपका जो बैकग्राउंड है ना उसके अकॉर्डिंग आपका जो आंसर बनेगा, अब ये हर बंदे के लिए ये आंसर मुख्तलिफ होगा। बेसिस हमारी वही होंगी जो मैंने अभी आपको बताई, लेकिन हर बंदे के लिए ये आंसर मुख्तलिफ होगा। ऐसा नहीं कह सकता कोई बंदा कि आ, मैं यही जो सर बताएंगे आंसर, वो मैंने आंसर नहीं बताना आपको, मैंने किसी का भी इनमें से आप, आपको आंसर नहीं बताना, ये आपको बात पता होनी चाहिए। आपने आंसर खुद बनाना है on the basis of your background, on the basis of your educational background, on the basis of your family background, on the basis of your current status, कि आप फैमिली का आपका बैकग्राउंड कैसा है, आपकी आपकी इकोनॉमिकल जो फाइनेंशियल स्टेटस है आपका वो क्या है, ठीक है। आप हाँ, उसके अलावा जो सबसे बड़ी चीज आपका जो प्रीवियस experience है, किसी भी जॉब पे आपने काम किया, इवन कि आपने एज अ ट्यूटर काम किया है, एज अ कंप्यूटर, मतलब कुछ भी, चाहे वो इरेलीवेंट ही क्यों नहीं है, या आप अभी कर रहे हैं, कोई भी जॉब कर रहे हैं, उसमें जो भी आपका experience है होगा उससे रिलेटेड इसका क्वेश्चन बनेगा। इसलिए ये सेशन जो होता है ना वो इंडिविजुअलाइज्ड होता है। कभी भी ये सेशन पूरे के पूरे आप कह सकते हैं कि मतलब फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर तीस बंदे बैठे हैं, यहाँ पर सौ भी बंदा बैठा है ना, तो हर बंदे के लिए ना वो सेशन मुख्तलिफ होता है और हर बंदे के लिए हम अलग अलग उसे ट्रेन कर रहे होते हैं कि भाई आपके हवाले से ये चीज़ देखें, आप आपके अब देखें, अब आप में से ये भी कहता होगा कोई बंदा, देखें स्ट्रेंथ में हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। अब मैं किसी से भी आप में से पूछूंगा ना कि आपकी स्ट्रेंथ क्या, आप कहेंगे मैं बड़ा मेहनती हूँ। कौन मैं अब देखें कौन मेहनती नहीं है आप में से। अगर आपने टेस्ट पास किया है, आपने एजुकेशन ली, आपने बड़े अच्छे अच्छे नंबर लिए, आप बेहतरीन, आप मैट्रिक में डिस्टिंक्शन ले रहे हैं, एफएससी में ले रहे हैं, बीएस कर रहे हैं आप, उसके बाद बेहतरीन किस्म का आपने जो है ना वो कमीशन का एग्जाम पास किया है। कोई सोत, सोता हुआ या ऐसा लेजी सा बंदा बगैर मेहनती मेहनत किए हुए कोई बंदा कर सकता है? नहीं हो सकता। तो मेहनती तो सारे हैं, लेकिन देखिए मेहनत करने का ना हर बंदे की स्टोरी अलग है। अब देखें मिसाल के तौर पर आप में से एक ऐसा बंदा बैठा हुआ है कि भाई आप वो कहता है कि अ, मैं जो है ना वो बहुत मेहनती हूँ, तो वो कहते हैं कि आप आपसे पूछते हैं कैसे मेहनती हैं? भी मैंने जो है ना वो हमेशा वालिद साहब को देखा है कि वो बहुत ही ज्यादा हमेशा वो हमें इस बात पे ऊपर तवज्जो देते हैं, बेटा जिंदगी में अगर आगे निकलना है तो आपको जो है ना वो मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत पे भरोसा रखना पड़ेगा। सर इस वजह से जो है ना वो बहुत ज्यादा, मतलब कि आपसे आप में ये स्ट्रेंथ कहाँ से आई, तो आपकी स्टोरी अलग है। एक और बंदा ये कि सर मैंने देखा कि हमारे जो बहुत ही मोहसिन है मुल्क के, उन्होंने बहुत मेहनत की मुल्क के लिए, और मैं चाहता हूँ सर मैं भी मेहनत करके कुछ ना कुछ थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन जो मैं कर सकता हूँ मुल्क के लिए, लेकिन कैसे होगा वो? मेहनत से होगा। अब हर बंदे की स्टोरी अलग है और हर बंदे की वीकनेस भी अलग है, ठीक है। और देखें ना हमारी, हम जब भी कुछ कर रहे होते हैं ना या कुछ भी हमारी हमारा बैकग्राउंड होता है, हम कुछ अच्छा कर रहे होते हैं या खुदा ना खास्ता कुछ बुरा कर रहे होते हैं, उसको कोई ना कोई वजह होती है, हमारे पास कोई ना कोई स्टोरी होती है, अदरवाइज हम कुछ भी ऐसा विदाउट रीजन हम नहीं करते। तो इसलिए हर बंदे की स्टोरी मुख्तलिफ है, हर बंदे के गोल्स मुख्तलिफ हैं, गोल्स सेम भी हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक जो सीएसएस करने वाला बंदा, एक असिस्टेंट Food Safety Officer बनने वाला बंदा, वो हो सकता है दोनों सेम के सेम बैकग्राउंड से आए हों, लेकिन हो सकता है कि एक ने, एक का मोटिवेशन ये हो कि वो टीचर हो पहले और उसे उससे किसी ने बदतमीजी की हो, और वो जो है ना वो कहता है कि नहीं यार मैं टीचर हूँ, मेरी रिस्पेक्ट नहीं की इसने, ठीक है, और जिस डिपार्टमेंट में रिस्पेक्ट की जाती है फिर वो मेहनत करके उस डिपार्टमेंट में चले जाता है। अब बहुत सारे हजारों ऐसे सीएसपीज देखेंगे जिनकी ये स्टोरी है, लेकिन फिर आप ये भी देखेंगे कि मैं, मेरे वालिद साहब जो थे ना वो बहुत ही इस बात के ख्वाहिशमंद थे कि मैं ऑफिसर बनूं, तो मैंने स्ट्रगल किया और मैं, अब देखें हर बंदे की डिपार्टमेंट सेम है, तैयारी सेम है, रास्ता सेम है, हर चीज सेम है, लेकिन स्टोरी बदल रही है। तो इस के हवाले से मैं यहाँ पर जो है ना वो एक सबसे अहम बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि अगर आप तैयारी नहीं करेंगे, मतलब अगर आप इन चीजों की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपका आंसर सुपरफिशियल लगेगा। मतलब जैसे मैं आप, आप आपके साथ बात कर रहा हूँ, अगर मैं मैं ये कहीं से पढ़ रहा हूँ, मैं ये कहीं से देख रहा हूँ, तो आपको खुद ब खुद ही पता चल जाएगा कि सर जो है ना वो ये रीड कर रहे हैं, वो सुपरफिशियल सा होगा। और अगर मैं वाकई ही ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, मैं समझता हूँ कि ये ऐसे है, तो फिर वो आपको जेन्युइन लगेगा। अगर आप इस बात पे मेरी जेन्युइन होने पे आप जब यकीन करेंगे तो वो मेरा एक्सप्रेशन होगा, मेरी मेहनत होगी, मेरा एक्सपीरियंस होगा, मेरा उस पर वर्कआउट होगा। ठीक है, वो ऐसे मैं बातें नहीं कर रहा, मेरा अपना एक्सपीरियंस है जो मैं उससे बात कर रहा हूँ आपसे। हमने पीएमएस के जो है ना वो इंटरव्यूज देखे हैं, बड़े बड़े इंटरव्यूज देखे हैं जिसमें ये चीजें होती हैं। तो ऑब्वियसली जब ये माहौल हमने देखा तो फिर ही हमें पता चला ना। तो इसी अ, वजह से आपको भी जो है ना वो जो भी कुछ करना है अपने अंदर एक एक अ, अ, मैं हमेशा कहता रहता हूँ अपने स्टूडेंट्स को कि जब एक एक्टर होता है ना वो जब बोलता है कुछ, तो आप उस वक्त तक यकीन नहीं करते कि ये हकीकत है जब तक वो एक एक प्योरली वो एक्सप्रेशन नहीं देता जो उस सिचुएशन में किसी का होगा। फॉर एग्जाम्पल खुदा ना खास्ता अगर किसी का एक्सीडेंट हो गया है, तो एक एक्टर ने जो है ना वो अब ये शो करना है कि खुदा ना खास्ता उसका बहुत ही क्लोज है, तो वो एक एक्सप्रेशन देगा बड़े सैडनेस का, तो वो कैसे देगा? तो ये सिर्फ एक्टर ही जानता है। तो आप भी ऐसे समझ लें कि आपको पता है और आपकी स्टोरी भी है, लेकिन जरूरी नहीं होता कि हम हर चीज की एक्टिंग करें। हर चीज अगर आपकी वो जेन्युइन जरूरत है ना, ठीक है, और आप अपने साथ सिंसियर हैं और आप बहुत मेहनती हैं, आपको बहुत ज्यादा जरूरत है उस चीज की, तो ऑटोमेटिकली जो है ना वो अगले बंदे को पता चलता है कि यस ये बहुत मेहनत कर रहे हैं। अब देखें यहाँ पर जब बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं ना, तो जो पिछला बैच था, मतलब ये जो हमारा असिस्टेंट Food Safety Officer वाला बैच था, तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दस से दस तक स्टूडेंट जो है ना वो पास हुए। अब मुझे पता था, एक बल्कि यहाँ पर भी बैठी हुई है हमारी एक स्टूडेंट बैठी हुई है, कोई भी दिन ऐसा नहीं होता था कि इनका मैसेज ना आए, कोई भी दिन ऐसा नहीं होता था इनका मैसेज ना। और हमारे आ, मैंने भी जो है ना वो इनको डील किया, मतलब मैंने भी इनकी कोशिश की, हेल्प की कि जो भी इनके आंसर्स थे मैं उनको आंसर्स करूं। और इवन के सेशन खत्म होने के बाद तकरीबन तीन से चार महीने जो है ना वो मुसलसल इनके क्वेश्चंस आते रहे और हमने वो, अब देखें बच्चों का पता चल जाता है, यकीन हो जाता है कि नहीं यार ये बंदा मेहनत कर रहा है, अल्लाह ताला इसे कहीं ना कहीं ले जाएगा। ठीक है, तो जब हमें मतलब देख रहे होते हैं, बच्चों को देख रहे होते हैं, तो वो वहां पर भी जो आप तैयारी यहाँ पर कर रहे होंगे ना, तो वो नजर आ रहा होगा उनको भी, इंटरव्यूज को भी नजर आ रहा होगा। ठीक है, तो जो मेहनत करेगा, जो इन चीजों के ऊपर फोकस करेगा, असाइनमेंट्स मैं दूंगा और असाइनमेंट्स आप करके आएंगे तो फिर आपको फायदा होगा, अदरवाइज आपको इस सेशन का फायदा नहीं होने वाला। मैं बार बार कह रहा हूं इस बात को, क्योंकि ये आपके लिए सेशन है और आपके बोलने के लिए ये सेशन है। ठीक है, ताकि आप एक डेडिकेटेड टाइम निकालें इसके लिए और अपना टाइम वेस्ट मत करें। इंटरव्यू की तैयारी बहुत ज्यादा लोग नहीं करते। हमारे पहले भी इंटरव्यूज पड़े हुए हैं, आप उसमें देख सकते हैं कि बी एस एटीन के जो है ना वो लोगों ने इंटरव्यूज पास किए हैं और रिकमेंड हुए हैं। चार चार महीने उन्होंने तैयारी की है। ठीक है, हालांकि लोगों को लगता है इंटरव्यू की तैयारी, इंटरव्यू की तैयारी सबसे ज्यादा टफ होती है। अच्छा, हम असल डोमेन पे आते हैं अब। जो आपका क्वेश्चन से बहुत सारे स्टूडेंट्स के वो ये था।
अब इसमें दो चीजें हैं, बल्कि तीन चीजों में हम इसे कर लेते हैं। एक चीज जो है ना वो इसमें है प्योर थ्योरेटिकल, मतलब जो आपका जो बेसिक बुक होती है ना आपकी, मतलब जो भी डिग्री होती है उसकी एक बेसिक बुक होती है, ठीक है। तो वो बुक मतलब आपको वो टर्मिनोलॉजीज जिसे हम टर्म्स कहते हैं ना, वो आपको पता होने चाहिए। टर्म्स हैं, किसी चीज की पीएच लेवल है, किसी चीज की कोई फॉर एग्जाम्पल फंगस है उसका स्पेशल नाम है, वो स्पेशल डिजीज कॉज कर रही है। ये चीजें आपको, जिसे हम कहते हैं टोकन क्वेश्चंस, जब ये आपसे पूछेंगे ना, इनको हम कहते हैं टोकन क्वेश्चंस, पहला चीज। उसके बाद इसमें से दूसरी चीज पता क्या निकलेगी, दूसरी चीज लिखेगी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस। वो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस जो सिचुएशन बेस्ड होंगे, वो आपसे सिचुएशन क्रिएट करेंगे भी फलां जो है ना वो उसमें बेकरी में आप गए, फलां जगह पे ना ये इशू नजर आया, आपको क्या लगता है कि क्या इशू होगा, ठीक है, और आपने इस पे क्या एक्शन लेना है। तो वो जब तक आपको उन चीजों का पता नहीं होगा, मतलब बेकरी प्रोडक्ट्स में कौन कौन सी डिजीजेज होती हैं, कौन कौन सी वजह से वो चीजें खराब होती हैं, एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए। और उनकी लीगल रेमेडी भी पता होना चाहिए जो सर आपको बताएंगे। लीगल रेमेडी मतलब वो जो काम होगा उसकी सजा क्या होगी, और एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए कि कितने पैसे उसकी सजा होंगी और कितने उम्र कैद या जो भी वगैरह होगा, कुछ भी ऐसा होगा जो एग्जैक्टली आपको पता होना चाहिए। आप ये नहीं कह सकते कि नहीं मैं याद नहीं कर सकता, वो बहुत ज्यादा है, ये आपको करना पड़ेगा भाई, ठीक है। अगर आपको कंपटीशन से बाहर निकलना है, एक सीट के ऊपर पांच बंदे हैं, तो आप खुद ही देख लेंगे आपके चांसेस कितने हैं। तो मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत के बगैर नहीं बनेगा। अच्छा, उसके बाद हमारे पास ना इसके इसका तीसरा क्वेश्चन आता है, वो होता Academic से है, लेकिन वो होता आपकी ड्यूटी से है, मतलब जॉब से रिलेटेड होता है। अब जो भी जॉब कर रहे हैं, सबसे पहले तो आप मुझे बताएंगे कि सर मैं ये ये जॉब कर रहा हूं, फिर मैं आपको जो है ना वो बताऊंगा कि इस जॉब में आपकी ये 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 चीजें जो है ना वो रेलेवेंट हैं आपकी इस जॉब के लिए। मेरे कहने का मकसद ये है कि कोई भी बंदा आपको उस वक्त तक हायर नहीं करेगा जब तक आप में एटलीस्ट वो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हों जो उस डिपार्टमेंट को जरूरत है। बाकी आपको ट्रेनिंग दे देंगे, लेकिन अगर फॉर एग्जाम्पल एक बंदे को हमने कैशियर लगाना हो, वो हो ही करप्ट, तो वो कैशियर लगा सकते हैं उसे? नहीं लगा सकते। मतलब वो हमें कैसे पता चलेगा? हम जब बातें करेंगे ना उससे, मजाक मजाक में बात करेंगे, हमें हर चीज का पता चल जाएगा, ठीक है। और जो बैठे होते हैं ना, इवन के जब हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं, दो तीन डिस्कशंस में ना हमें पता चल जाता है कि ये बंदा क्या करेगा, ठीक है। अब खुद अंदाजा करें कि हमारा तो इतना एक्सपीरियंस नहीं है, मतलब वो तो उन्होंने तो जिंदगी गुजर गई है उनकी, उन्होंने तो सर्विसेज में जिंदगी गुजर गई है, वो तो बच्चे को देख के पहचान लेते हैं। तो इसलिए आपने आप उनको डॉच नहीं कर सकते, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। और जो आपकी करंट जॉब है, हम इसमें आपकी हेल्प ये करेंगे, जो आपकी करंट जॉब है उसमें आपको वो चीजें निकाल के देंगे कि अगर फॉर एग्जाम्पल आप में से कोई अगर किसी प्राइवेट कंपनी में काम कर रहा है और प्राइवेट कंपनी में हो सकता है कि किसी, जैसे कोका कोला है, कोका कोला में वो काम कर रहा है और कोका कोला में वो ऑपरेशनल मैनेजर है, या वो हो सकता है कि सप्लाई लाइन को जो भी है वो देखता है। तो उसमें हमने फिर चीजें मैं आपको बताऊंगा कि देखें इसमें ये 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 काम आप करते थे, अब ये ये काम आपके रेलेवेंट है और ये ये स्ट्रेंथ है आपकी, इसको आपने वहां पर हाईलाइट करना है ताकि उनको आइडिया हो कि सर देखें मैं ऑलरेडी ये काम कर चुका हूं, मुझे इसका एक्सपीरियंस है और मैं इस डिपार्टमेंट में बहुत जल्द फिट हो जाऊंगा। ठीक है, तो इस हवाले से ये भी आपको बताया जाएगा और एक एक चीज के ऊपर हर बंदे के लिए मुख्तलिफ काम होगा। ऐसा नहीं है कि हर जो हर बंदे की ऑब्वियसली कोई जॉब कर भी रहा होगा, कोई नहीं कर रहा होगा। और इसके अलावा गैप होगा, मतलब आप में से ऐसे भी लोग होंगे, हो सकता है कि उनका ना बीच में बहुत गैप हो, डिग्री के बाद बहुत ज्यादा गैप हो, और वो हो सकता है कि जॉब भी ना कर रहे हो। ठीक है, और ये जॉब ना करना, फिर वो गैप को जस्टिफाई करना, ये कैसे करेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, और अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं वो आपकी फील्ड से इररेलेवेंट है, मतलब आप देखें ना, आप Food Safety Officer बनना चाह रहे हैं और आप ना किसी प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं, ना आप किसी जो किसी भी ऐसी चीज में इन्वॉल्व नहीं है जो फूड से रिलेटेड हो या आपके उस जॉब से रिलेटेड हो, या फॉर एग्जाम्पल आप टीचर काम कर रहे हैं ऐसा, तो या आप हो सकता है कि कंप्यूटर आपने सीख लिया, आप वो काम कर रहे हैं। हो सकता है आजकल लोग जो है ना वो फ्रीलांसिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। और इसके अलावा ये भी पॉसिबल है कि आप जो है ना वो टीचिंग कर रहे हैं या आप किसी लैब को हैंडल कर रहे हैं, तो हो सकता है कि प्योरली आप रेलेवेंट जॉब्स नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसमें से भी हमने कुछ ऐसी चीजें निकालनी हैं जो आपकी जॉब से रिलेटेड हों, मतलब जो आप जो जॉब आप करने जा रहे हैं उससे रिलेटेड हों, ताकि आप ये जस्टिफाई कर सकें कि आप एक तो काम के बंदे हैं, आप बहुत मेहनती हैं, आपको जो काम दिया जाता है आप वो टाइमली करते हैं और आप पंक्चुअल हैं, आप रिस्पॉन्सिबल हैं और आप लोगों से प्यार करने वाले हैं, लोगों की ज़रूरत को, लोगों की ज़रूरत का ख्याल करने वाले हैं। आप इनसेंसिबल नहीं हैं, इनसेंसिटिव नहीं है, आप इररिस्पॉन्सिबल नहीं है। ठीक है, ये चीज़ें हमने यहाँ से निकालनी है। ठीक है, तो ऑब्वियसली जो बंदा मेहनत कर रहा होता है वो हमेशा ही अच्छा ही होता है और वो बहुत, लेकिन हमें कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो शायद उस जॉब के हवाले से हम वो बातें बता रहे हैं और हमें नहीं पता होता, वो नेगेटिव होती हैं। इसलिए आपको सेल्फ अवेयर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एक आपने ना प्रोफाइल तैयार करनी है अपने डिस्ट्रिक्ट और तहसील की, जिस भी डिस्ट्रिक्ट और तहसील में है ना आपने, आप दो चीज़ें तैयार करेंगे। एक तो जनरल इन्फॉर्मेशन जो भी आपकी है, मतलब कि जहां भी आप रह रहे हैं, ये हम हर बंदे का दे, देखेंगे कि कौन कौन वहां पर रह रहा है, उसकी जो मशहूर मशहूर चीज़ें हैं, उसकी हिस्ट्री क्या है, वो हिस्ट्री क्यों बनी, कौन आया था वहां पर, किस लिए। कुछ नाम ऐसे होते हैं जैसे आ, जैसे जड़ांवाला है, मिसाल के तौर पर फैसलाबाद में है, तो जड़ांवाले को जड़ांवाला क्यों कहते हैं, इसकी क्या वजह है, इसकी क्या हिस्ट्री है, ये सारी चीज़ें। और इसके अलावा इसमें दूसरी चीज़ ये देखनी है कि जिस शहर में आप रह रहे हैं उस शहर का इस जॉब के साथ क्या ताल्लुक है, ये भी आपने देखना है। फॉर एग्जाम्पल आप एक ऐसे शहर में रह रहे हैं जहां पर अच्छी खासी जो है ना वो कंपनीज हैं, ठीक है, और आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हाँ भी आप वहां पर आपके इलाके में तो बहुत ज्यादा कंपनी है, आप वेले क्यों फिर रहे हैं, यहाँ पर आपको बड़ी मुश्किल होगी फिर। तो ये हमने कैसे जस्टिफाई करना है, बहुत सारी चीजें सीखने वाली हैं और आपका टाइम दरकार होगा। और उसके अलावा आखिरी बात आखिरी बात ये है कि इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो Organizational के हवाले से होती हैं, मतलब जिसमें डिपार्टमेंट में आपने काम करना होता है ना, उस डिपार्टमेंट में रहने के लिए आपको कुछ ऐसी स्किल्स चाहिए जो इंसान को किसी माशरे में रहने के लिए स्किल्स चाहिए। अगर आप वेल सोशलाइज्ड पर्सन हैं तो फिर तो आपके लिए कोई मसला ही नहीं होगा, आपको पता होगा उन चीज़ों का। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिनको सोशलाइजेशन का नहीं पता होता कि सोशलाइजेशन क्या होती है, टीम वर्क क्या होता है। अगर फॉर एग्जाम्पल आपके डिपार्टमेंट में किसी और डिपार्टमेंट के साथ कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है तो आप कैसे हैंडल करेंगे। आप इंटरनली मतलब आपके दूसरे ऑफिसर के साथ कॉन्फ्लिक्ट है तो फिर आपने कैसे हैंडल करना है। आपने एक रेड लगानी है या आपने किसी के ऊपर जो है ना वो जाना है तो आपने पुलिस को कैसे जो है ना वो हैंडल करना है, उसके साथ मतलब क्या करना है ऐसा। तो ये कोई भी काम ऐसा नहीं होता, कोई भी डिपार्टमेंट एक्सक्लूजन में काम कर नहीं कर रहा होता। वो बेसिकली जो है ना वो दो तीन डिपार्टमेंट्स चार डिपार्टमेंट्स जो है ना वो मिल रहे होते हैं और जो इंटरेस्ट है सबका वो कहीं ना कहीं आगे क्लैश करता है। तो उस चीज को कैसे मैनेज करता है आपका बहुत बड़ा रोल होगा, क्योंकि आप फील्ड ऑफिसर होंगे। तो इसलिए आपको ये चीजें पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, और इसी की तरह इसी के साथ जो है ना वो मैं स्टार्ट करता हूँ आपका क्वेश्चन आंसर सेशन।